नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन आप सभी का द DEBATE में। मैं ब्रजेश मिश्रा हूं। बहनों भाइयों, देश के भीतर किसानों का धरना प्रदर्शन लगातार जारी है। एक महीने बाद भी स्थितियां जस की तस हैं। बातचीत एक बार टूटने के बाद दोबारा ये शुरू नहीं हो पा रही है और ये गतिरोध का सिलसिला लगातार व्यापक, बड़ा और भीषण होता जा रहा है। जैसा कि मैंने शुरुआती दिनों में कहा था और आज फिर ये बात कह रहा हूं कि ये कोई सामान्य किसान आंदोलन नहीं है, ये कोई सामान्य धरना प्रदर्शन नहीं है, ये एक असामान्य, भीषण और बड़ा किसान आंदोलन है। और इस तरह के आंदोलन बहुत लंबे समय के बाद इस देश में हुआ है। लिहाजा केंद्र सरकार अगर ये समझती है कि कुछ टाइम बाई करके वो इस आंदोलन को हल्का कर सकती है, तो शायद ये सरकार की भूल होगी, क्योंकि किसान इस बारे में बहुत ही निर्णायक बातचीत के लिए आए हैं। निर्णायक, जब तक वो मुद्दे को अपने सारी मांगों को पूरा नहीं करा लेते हैं, वो जाने के विचार में नहीं है। आज इस देश के लार्जेस्ट अपोजिशन कांग्रेस ने केंद्र सरकार को घेरा और कांग्रेस को कांग्रेस ने किसानों का समर्थन किया। राहुल गांधी और प्रियंका बाहर निकले, सड़क पर प्रदर्शन किया। राहुल गांधी भारत के राष्ट्रपति जी से भी मिले और उनको एक मेमोरेंडम सौंपा और ये तीनों कानून विशेष सत्र बुलाकर रद्द करने की डिमांड रखी। प्रियंका गांधी भी प्रदर्शन कर रही थी, पुलिस ने उनको हिरासत में लिया। बाद में हालांकि सब लोग रिहा कर दिए गए, लेकिन किसानों के प्रति कांग्रेस ने अपना समर्थन व्यक्त किया है। तो आखिर ये किसान की लड़ाई कहां तक जाएगी और इसका क्या विकल्प है, क्या समाधान है? हम लोग पिछले कई DEBATE से ये कोशिश कर रहे हैं कि इस मुद्दे का समाधान निकले, लेकिन वो निकलता हुआ दिख नहीं रहा है। किसान भाई आज भी गाजियाबाद में, UTTAR PRADESH में, नोएडा में सड़कों पर बैठे हुए हैं। तकरीबन एक महीने से ये गतिरोध कायम है। पिछली बार जब बातचीत टूटी थी, दोबारा बातचीत तक पे नहीं शुरू हो पा रही। भारत सरकार ने आमंत्रण जरूर दिया, लेकिन किसान यस या नो में अड़े, उनका ना कि कानून रद्द करो तब बात होगी। तो इस मसले का समाधान क्या है? इस मसले का राजनीतिकरण नहीं हो पाया। इस मसले को कुछ और मुद्दों से जोड़ने की कोशिश हुई, लेकिन वो सब निरर्थक साबित हुई। तो अब भारत सरकार के पास विकल्प क्या है? इनके साथ बातचीत करके मामले को आगे बढ़ाया जाए या फिर स्थिति को जस की तस छोड़ दिया जाए? हल क्या है इसका, समाधान क्या है इसका, और किसानों की शंकाओं को दूर कौन करेगा? हमें इस पर विचार करना पड़ेगा। दिल्ली को चारों तरफ से किसानों ने घेर रखा है, ये कोई सामान्य बात नहीं है। और कितने दिनों तक हम इस तरह से देखेंगे? इस भयानक कड़कड़ाती ठंड में जब तीस से ज्यादा किसान भाई शहीद हो चुके हों, उनकी मृत्यु हो चुकी हो, तो आखिर इन बातों को कौन सुनेगा? चालीस से ज्यादा किसान यूनियन इस देश की हैं जो धरना प्रदर्शन कर रही हैं, इस आंदोलन का हिस्सा है।
हजारों की तादाद में लाखों लोग हैं। सिंघू बॉर्डर आप देखिए तो 15 किलोमीटर दूर तक हजारों ट्रैक्टर, ट्रालियां और उस पर बैठे हुए लोग हैं जो धरनारत हैं। तो हम कब तक इन स्थितियों को देखेंगे और सरकार के पास इसके समाधान का कोई रास्ता है अथवा नहीं है? और ये जिद क्योंकि ये कानून लागू होगा जबकि इतनी बड़ी तादाद में किसान इसके सपोर्ट में नहीं है, तो हमें रास्ता क्या निकालना है, क्या पहल करनी होगी हमें, इसके बारे में हमें क्या विचार करने होंगे? जब किसानों को ये खेती से जुड़े तीनों कानून नहीं पसंद है, उन्हें नहीं चाहिए, तो उनको ये जबरदस्ती लगाने की कोशिश क्यों? सरकार पर यह इल्जाम लग रहा है कि वो कृषि का निजीकरण कर रही है, कृषि क्षेत्र में कुछ बड़े प्लेयर्स को लाकर किसानों की जमीन छीन ली जाएगी, ऐसी उनकी आशंका है। मंडियां खत्म होगी, एमएसपी गारंटीड नहीं है, और कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के नाम पर इस देश में जो कुछ भी एक्सपेरिमेंट कुछ राज्यों ने किए हैं वो विफल रहे हैं। तो क्या वो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के नियम कानून कड़े होंगे? कैसे उनका रास्ता निकाला जाएगा? सरकार कहती है कि हम कृषि का आधुनिकीकरण चाहते हैं, नया निवेश चाहते हैं और चाहते हैं कि कृषि का क्षेत्र में बदले, उदारीकरण आए, जैसे कि नब्बे के दशक में हुआ था देश में आर्थिक मामलों में, तो हम कृषि में भी लागू करना चाहते हैं। तो किसानों में कॉन्फिडेंस क्यों नहीं आ रहा है? किसान इस मुद्दे पर सोच क्यों नहीं पा रहा है? किसान इस मुद्दे पर सहमत क्यों नहीं है? उसकी शंकाओं का समाधान क्यों नहीं हो रहा है? रैलियां करने से, चौपाल लगाने से, प्रेस कॉन्फ्रेंस करने से कोई हल नहीं निकलने वाला। हल तब निकलेगा जब दोनों पक्ष टेबल पर बैठेंगे, एक दूसरे की बात सुनेंगे और किसान हित पर इस देश में काम होगा। अगर इंडस्ट्रीज सेक्टर में सरकार कंसर्न रहती है तो उसे एग्रीकल्चर सेक्टर में भी उतना ही कंसर्न दिखाना पड़ेगा। इस देश की बैकबोन किसान है, इस देश की बैकबोन, इस देश की अर्थव्यवस्था की रीढ़ भारत का किसान है, कृषि क्षेत्र है। कोरोना काल में आपने देखा होगा कि सारे सेक्टर धड़ाम हो गए थे। किसी भी सेक्टर में न मैन्युफैक्चरिंग, न सर्विस सेक्टर, न इंडस्ट्री सेक्टर, सब जगह हालत खराब थी। एक सेक्टर शानदार काम कर रहा था, एग्रीकल्चर, प्रोड्यूस बढ़ी। तो जब जिस देश की अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार ही कृषि हो, वहां पर कोई भी एक्सपेरिमेंट करने से पहले हमें उस पर दस बार सोचना पड़ेगा, विचार करना पड़ेगा। उसके जो स्टेक होल्डर्स हैं, छोटे हों या बड़े हों, हमें उन सबकी राय और आम सहमति बनानी पड़ेगी।
और भारत सरकार को यही चाहिए कि उसे आम सहमति का रास्ता अपनाना ही पड़ेगा, वरना आप इस गतिरोध को समाप्त नहीं कर सकते हैं। यह गतिरोध चलता रहेगा, बढ़ता रहेगा। और ऐसी क्या हड़बड़ी है सरकार को? अगर किसान नहीं चाहते हैं, और भारत की सुप्रीम कोर्ट ने बिल्कुल ठीक कहा, मैं सहमत हूं उस बात से कि सरकार चाहती है कि अगर कोर्ट इस मामले में इंटरवीन करे तो यस वी आर रेडी, लेकिन सरकार इन कानूनों का इंप्लीमेंटेशन जब तक कोर्ट का अंतिम फैसला नहीं आ जाता तब तक के लिए रोक दे। लेकिन भारत सरकार इस पर भी सहमत नहीं है। तो हमें कोई ना कोई मार्ग एक छोड़ना पड़ेगा ना। दोनों पक्ष अगर इस मसले पर अड़े हुए हैं, यकीन मानिए रास्ता नहीं निकलेगा। सुप्रीम कोर्ट ने जो सुझाव दिए हैं परफेक्ट हैं, उस रास्ते पर दोनों पक्ष को बढ़ना चाहिए। सरकार को चाहिए कि वो कानून रद्द भले ना करे, इंप्लीमेंटेशन सुप्रीम कोर्ट के अंतिम आर्डर आने तक के लिए रोक लगा दे और फिर बातचीत की टेबल पर बैठिए। सुप्रीम कोर्ट तो इंटरवीन करने को तैयार है। तो दोनों पक्षों को लगे कि नहीं उनकी, उनके साथ न्याय हो रहा है, सरकार को लगे कि उन्होंने जो कानून बनाया वो गलत नहीं है पूरी तरह, और किसानों को ये लगे कि नहीं उनकी बात सुनी गई है, उनके कंसर्न को सरकार ने और कोर्ट ने समझा है। तो हमें ये रास्ता निकालना पड़ेगा। जो रास्ता भारत की सुप्रीम कोर्ट ने जताया है वो रास्ता परफेक्ट है, उसी रास्ते पर चलकर ही हम इस गतिरोध का समाधान प्राप्त कर सकते हैं। अन्यथा यह गतिरोध लंबा चलेगा, भीषण चलेगा और बड़ा क्रांतिकारी चलेगा। और मैं फिर कह रहा हूं, ये कोई सामान्य वाला आंदोलन नहीं है, ये UTTAR PRADEsh के टाइप वाले लोगों का आंदोलन नहीं है कि आज किया कल उठ के शाम को घर चले गए। ये बड़ा भीषण आंदोलन है, ये किसान क्रांति का आंदोलन है। ये खत्म तब होगा जब निर्णय होगा उनके पक्ष में। ये परिणामकारी आंदोलन है, ये परिणाम लेकर ही उठने वाला आंदोलन है, इसलिए ये गंभीर बात है। आज आए कुछ बयान सुनिए, फिर इस डिबेट को हम आगे बढ़ाएंगे।
सरकार को जनता की आवाज से डर लगता है, भय है, इसीलिए जब जब आवाज उठती है तो उनका ऐसा व्यवहार होता है।
हम किसान की आवाज राष्ट्रपति जी को तक ले गए। किसान दुख में है, दर्द में है और मर भी रहे हैं। प्रधानमंत्री जी से कहना चाहता हूं कि ये किसान हटेगा नहीं। प्रधानमंत्री को ये नहीं सोचना चाहिए कि किसान और मजदूर घर चले जाएंगे, नहीं जाएंगे जब तक ये कानून वापस नहीं लिया जाएगा।
राहुल गांधी जो कुछ बोलते हैं उसको कांग्रेस भी गंभीरता से नहीं लेती, देश का तो सवाल ही नहीं उठता है। कोई दस्तखत कराने नहीं आया कांग्रेस का आदमी और किसी किसान ने दस्तखत नहीं किए। 2019 में आपने जब अपना घोषणा पत्र जारी किया उस समय आप झूठ बोल रहे थे या आप आज झूठ बोल रहे हो, ये कांग्रेस को स्पष्ट करना चाहिए।